दोस्तो रोजाना गवर्रमेंट जोब्स की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए हांसे सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेला इकन को भी दबा ले हेलो दोस्तो बहुत-बहुत स्वागत एक बार फिर से आपका अपने यूटूब चैनल गवर्रमेंट जोब्स क्यान पर जा रहे हैं बारवी पास कैंडिडेट इस भरती के लिए आवेदन कर सकते हैं जिहां दोस्तो बारवी पास कैंडिडेट जिन्होंने अपनी बारवी क्लास किसी वैल इकनाइज बोर से पास की हो वो कैंडिडेट इस भरती पर आवेदन करने के लिए इलिजिबल है लास्ट कर सकते हो ओर कब से कब तक अपलाई कर सकते हो इन सब चीजों की पूरी जानकारी के लिए बने रहे इस वीडियो में अंत्तक हमारे साथ इस वीडियो को अंततक देखने पर आपके सभी स्वाल और doubts के लियर होंगे तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इस भरती की पूरी जानकारी स्टाप selection board SSB के अंतरगति भरती होने जा रही है पोस्ट के नाम है lower divisional clerk, LDC, data entry operator DEO, junior secretary assistant, agriculture field assistant, laboratory assistant, record keeper, clerk, computer operator यह सब पद यहाँ पर combined higher secondary level exam यानि की CHSL के तहत भरे जाएंगे number of vacancies various है से लिए आपको 21,700 से 79,100 और कुछ पोश्ट के लिए 25,500 से 81,100 के बीच में provide करा दी जाएगी बारवी pass candidate इस भरती के लिए आविदन कर सकते हैं जिहां दोस्तों जिन candidates ने अपने बारवी class किसी well recognized board या फिर school से pass की हो वो इस भरती के लिए आविदन कर सकते हैं आयू सीमा आपकी minimum 18 साल और maximum 32 साल लगी गई है फीस यहां पर general category candidates के लिए 200 रुपे है और HT category candidates के लिए मातर 150 रुपे है यह आविदन सुलक आप debit card, credit card या फिर net banking के माध्यम से online mode में जमा करा सकते हो selection यहां पर आपका return test और skill test के आधार पर किया जाएगा online आप इस भरती के लिए आविदन कर सकते हो job location अरुनाचल परदेश है All India में आप कहीं से भी आविदन कर सकते हो official website है apssb.nic.in dates के गर इस भरती की बात करें तो इस भरती पर online आविदन करने की starting date 18 मई 2021 है मही पर आप online आविदन 17 जून 2021 यानि की last date 17 जून 2021 तक online आविदन कर सकते हो return exam आपका 1 अगस्त 2021 को conduct करा जाएगा तो दोस्तों यह ती SSB CHSL की इस भरती की पूरी जानकरी इसके बाद भी दोस्तों गर आपको इस भरती के official notification की PDF को open करके पूरी डिटेल आप उसमें से read कर सकते हो जी हाँ दोस्तों यह इस भरती के official notification की PDF का direct source link है जैसे ही आप इस link पर किलिक करोगे तो आपके सामने इस भरती का official notification खुल जाएगा यह इस भरती का official notification है यहाँ से आप पूरी डिटेल विस्तार पूरी वन बाई वन करके read कर सकते हो जैसे कि क्या post code है क्या post का नाम है कितनी से लिए आपको provide कराए जाएगी कौन से district और में आपको यह भरती होनी है और कितनी number of vacancies है साथ ही साथ आप यहीं से यह भी चेक कर सकते हो कि कौन सी category के लिए कितनी number of vacancies है यह पूरी डिटेल आपको यहाँ पर one by one करके provide कराए गई है जो कि आप यहाँ से read कर सकते हो पूरी डिटेल यहाँ से read करने के बाद आप simply इस भरती के लिए online आविदन कर सकते हो online आविदन करने के लिए link भी आपको हमारी website के इसी page पर provide कराए गया है जी हाँ दोस्तों यह इस भरती पर आविदन करने के लिए apply online card direct resource link है जैसे ही आप इस link पर के लिए करोगे तो आपके सामने इस भरती पर आविदन करने के लिए online portal खुल जाएगा इस भरती पर आविदन करने के लिए औरुनाचल परदेश करमचारी चेन बोर्ड का online portal है यहाँ से आप simply इस भरती के लिए online आविदन कर सकते हो 18 मई 2021 से link एक्टिव कर दिया जाएगा जिसके माध्यम से आप simply इस भरती के लिए online आविदन कर सकते हो आज की वीडियो में बस इतना ही आई होप ए वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर पसंद आई हो तो इसे like और share करना मत बूलना साथी साथ दोस्तों गर आपने अभी तक हमारा यूटूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे भी सब्सक्राइब कर लिजे क्योंकि हम डेली बेसिस पर आपके लिए ऐसी ही बिग गोर्मेंट जोब्स के अपडेट अपने इस चैनल पर अपलोड करते हैं